हेलो, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Village vlog tdka में। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट और मसालेदार आलू और पत्ता गोभी की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी लगती है, इसे मैं अपने गांव के तरीके से बनाऊंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आलू और पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पत्ता गोभी को लिया है और इस तरह से इसको मोटा-मोटा काट लिया है और साथ ही आलू को भी इस तरह से मीडियम साइज़ का काट लिया है। यहाँ पे मैंने आधा किलो ही पत्ता गोभी ली है और साथ ही लिए हैं आधा किलो ही आलू लिए हैं। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन से चार हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, तीन से चार काली मिर्च, आधा चम्मच राई, आधा चम्मच मेथी के दाने, एक चम्मच खड़ा हुआ धनिया, साथ ही लिया है एक चौथाई चम्मच सौंफ। आप लहसुन अगर खाते हैं तो लहसुन भी डाल सकते हैं। तो चलिए सारे मसाले को सिलबट्टे पे पीस लेते हैं। तो अभी मैंने सिल को धो लिया है अच्छे से और सारे मसाले को मैं यहाँ पे पीस लूँगी, थोड़ा पानी डाल डाल कर एकदम महीन पीसना है। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं, पर मैं इसे सिलबट्टे पे पीस रही हूँ। तो इसे हम एकदम बारीक पीस लेंगे। तो दोस्तों हमारा जो मसाला है वो पिस चुका है। तो चलिए इसे हम एक कटोरी में उठा लेते हैं। तो देखिए बस बारीक हमें पीस लेना है, जितना मैंने पीसा है इस तरह से। तो अब इसको हम एक कटोरी में उठा लेंगे। और इधर मैंने चूल्हा भी जला लिया है और चूल्हे पे रख देते हैं कढ़ाई सब्ज़ी बनाने के लिए। और जब कढ़ाई हमारी गर्म हो जाएगी तो हम उसमें डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। आप चाहें तो जो यूज़ करते हैं वो भी डाल सकते हैं। और तड़के में डालेंगे दो तेज़पत्ते, दो लाल मिर्च सूखी हुई और आधा चम्मच ज़ीरा। और तड़के को अच्छे से तड़कने देंगे, एकदम बढ़िया से भून लेंगे तड़के को पहले। तो देखिए दोस्तों तड़का हमारा भुन चुका है अच्छे से। तो हम इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए आलू और आलू को चलाते हुए दो मिनट अच्छे से भून लेंगे। जो इसका कलर है भूनने के बाद वो भी चेंज हो जाता है, तो आप इसको बढ़िया से भून लें। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मसाला जो हमने पीस के रखा था। और एक मिनट आलू के साथ इस मसाले को भी भून लेते हैं। तो देखिए आलू के साथ हमारा मसाला है वो भी बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कटी हुई पत्ता गोभी।
आप एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखिएगा, जो नहीं खाता है ना आपके घर में पत्ता गोभी वो भी खाने लगेगा। तो आप ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही ऐड करेंगे आधा चम्मच मिर्च पाउडर। हमने पहले भी मिर्च इसमें डाली हुई है तो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा देख सकते हैं। उसके बाद डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और साथ ही ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। और सारे मसाले को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्ज़ी में चलाते हुए। तो यहाँ पे हमने सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप के बराबर पानी, क्योंकि ये सब्ज़ी सूखी बनती है तो हम ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे। और एक बार सब्ज़ी को अच्छे से चलाने के बाद ढक कर के पकने देंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे तीन से चार मिनट हो चुके हैं। चलिए हम एक बार सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। तो देखिए सब्ज़ी हमारी जो है वो नाइन्टी परसेंट तक पक चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर। बाद में टमाटर ऐड करने का रीज़न ये है कि जो इसकी खटास है वो बरकरार रहती है, जो सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट लाती है। तो हम टमाटर को सब्ज़ी में मिक्स करने के बाद अच्छे से ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए और दो से तीन मिनट हो चुके हैं दोस्तों। तो देखिए हमारी सब्ज़ी जो है बनकर बहुत ही अच्छी तैयार हुई है। देखिए एकदम बढ़िया से तैयार हो चुकी है। तो अब इसको हम चूल्हे से उतार लेंगे। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में भी रंग बिरंगी, सबको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए देखने में भी एकदम मसालेदार और बहुत ही अच्छी लग रही है। इसको आप पराठे के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए, लंच बॉक्स में पराठे के साथ दीजिए, सबको बहुत पसंद आएगी। और एक बार मेरे तरीके से बनाकर ज़रूर देखिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी ये सब्ज़ी बनाने का तरीका कैसा लगा। और अगर आप कोई नई रेसिपी हमसे बनवाना चाहते हैं तो वो भी कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। तो मैं मिलूँगी ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।